स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप SACCHI KHABRE पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने all India Anganwadi news channel के आज शाम के इस वीडियो में। और वीडियो को फटाफट आप सब भाई बहन लाइक कर दीजिए और सीधा हम खबरों की तरफ बढ़ते हैं। और आप लोगों को काफ़ी सारी सूचनाएं हैं जो मैं इस वीडियो में आज दूंगा, उनको पूरा एक एक करके आप देखते जाइए। सबसे पहला लेटर है जिला आपका है टीकमगढ़, मध्य प्रदेश से। तो मध्य प्रदेश से जो भी बहनें हैं वो खासतौर पर पहले ध्यान दें और बाकी के राज्यों की बहनें भी इंतजार करें, वीडियो लास्ट तक देखें। और भी काफ़ी सारे लेटर हैं। यहाँ पर जो विषय पड़ा हुआ है, जिले में कोरोना जो वायरस है उसके संक्रमण को रोकने के लिए डोर टू डोर सर्वे कराने के संबंध में। तो मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में सर्वे का ये लेटर आप लोगों की स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो 6 अप्रैल का। और यहाँ पर कुछ आवश्यक निर्देश दिए गए, उन निर्देशों को आप लोगों को पढ़ करके बता दूं तो आंगनबाड़ी बहनों को क्या निर्देश है। लिखा है, संबंधित अधिकारी कर्मचारी के द्वारा नगरीय वार्ड पंचायत के प्रत्येक घर में जाकर सर्वे कार्य संपादित किया जाए एवं निर्धारित जो है फॉर्मेट में रजिस्टर जो है संधारित किया जाए। स्थानीय आशा कार्यकर्ता एवं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका अपने आवंटित क्षेत्रों में उक्त कार्य संपादित करेंगी। तो आंगनबाड़ी बहनों को भी वहां पर आदेश दे दिया गया है। और आगे ले चलते हैं आप लोगों को, सहायिका को भी इसमें आदेश है, ऐसा नहीं सिर्फ आंगनबाड़ी काम कर रही है। दूसरा यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हो एक और नोटिस है। और तीसरे में आंगनबाड़ी के लिए सूचना है कि प्रत्येक दिन के सर्वे के डाटा की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा लिखा है ग्राम रोजगार सेवक के समन्वय से ऑनलाइन फीडिंग कराई जाए एवं मुख्य जो आपका कार्यपालन अधिकारी हैं एवं जनपद पंचायत की गई डाटा एंट्री की जो है संख्यात्मक जानकारी प्रत्येक दिन रविवार 9 बजे अधो हस्ताक्षरकर्ता को जो है उपलब्ध कराई जाए। तो यहाँ पर जो डेली की डाटा फीडिंग टाइप की रहेगी इन दिनों, वो भी मध्य प्रदेश में आदेश है कि वो भी आंगनबाड़ी उसको भी करेंगी। आगे आप देख सकते हो ग्राम रोजगार सेवक भी उसमें हिस्सेदारी लेंगे। आगे आप लोगों को ले चलते हैं और भी जो आंगनबाड़ी के लिए आदेश है उस आदेश की तरफ हम आप लोगों को बढ़ेंगे और बताएंगे। तो आगे चलते हैं फिलहाल के लिए ये तो मध्य प्रदेश से लेटर हो गया। और इसके बाद में हम सीधा अगली एक खबर पर आने वाले हैं। तो सीधा यहाँ पर नीचे कुछ लिखा है वो आप लोग देख लीजिए। लिखा है कि जो है सूची में प्रदर्शित अधिकारी कर्मचारियों के अतिरिक्त अपने विभागीय कर्मचारियों को क्षेत्र में उपस्थित होकर उक्त कार्य जो है समय सीमा से पूर्ण कराए जाने हेतु निर्देश है। क्षेत्रीय अधिकारी कर्मचारियों के द्वारा कार्य न करने की स्थिति में आपदा प्रबंधन अधिनियम आपका 2005 की धारा 56 और 57 के अनुसार कार्य का पालन न करने की स्थिति में एक वर्ष का जो है कारावास या फिर जुर्माना जो है अधिरोपित किया जाएगा। इसके लिए संबंधित अधिकारी कर्मचारी लिखा है और व्यक्ति सत्ता वगैरह जवाबदार होगा। तो ऐसे में यदि काम नहीं हो रहा है तो वहां पर जेल वगैरह की भी बातें कही जा रही हैं मध्य प्रदेश में। तो जैसा कि आप लोगों की सूचना थी और तमाम राज्यों की बहनें भी जो है सूचना पर गौर करिए। आप लोगों को लगता होगा कि ड्यूटी वगैरह से हम भाग सकते हैं, लेकिन हम लोग भाग नहीं सकते। यहाँ पर एक आंगनबाड़ी बहन है जो मध्य प्रदेश से बहन है, जैसा कि आप देख सकते हो, और इन बहन की जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी आपने देखी थी, जो महिला बाल विकास मंत्री स्मृति देवी जी हैं, स्मृति ईरानी जी सॉरी, तो स्मृति ईरानी के साथ भी उन्होंने वार्ता की थी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कुछ सवाल अपने पूछे थे। तो वही वाली मध्य प्रदेश से बहन है और वहां पर आप देख सकते हो लिखा है, मैंने भी अपनी ड्यूटी आगे से जो है बोल करके लगवाई थी और यहाँ भी कुछ जो है बहनें पीछे हट रही थी ड्यूटी करने से। मुझे लगता है सबको आगे आना चाहिए, जब देश जो है बचा रहेगा तो अपने जो है शिकवा शिकायत बाद में भी जो है हम लोग कर लेंगे। तो बहुत अच्छी बात उन्होंने कही थी। तो यहाँ पर पहले अपना फर्ज निभाना है और इन दिनों हर कोई फर्ज निभा रहा है, तो ऐसे में यदि हम लोग मुख मोड़ेंगे तो फिर हमारा देश जो है संकट में रहेगा। तो ऐसे में आप लोगों को बताना चाहेंगे, आगे चलते हैं फिलहाल के लिए कुछ तस्वीरें हैं बहन की, जैसा कि वो अपना काम कर रही हैं वो आप देख सकते हो। और इसके बाद में सीधा आप लोगों को हम ले चलते हैं अन्य उनकी तस्वीरों की तरफ और अन्य खबरों की तरफ। तो यहाँ पर काम तो आपको करना है मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में, तो आप लोगों को यह भी बता दिया गया कि वहां पर जुर्माना भी लगेगा और एक साल की कारावास यानी कि जेल भी है। तो ऐसे में आप लोग अपना डिसाइड करिए। और मध्य प्रदेश से पांच तारीख का ये एक लेटर है, वो तो अभी छह तारीख का लेटर दिखा है, ये पांच तारीख का है। यहाँ पर पांच तारीख को क्या निर्देश दिए गए उन निर्देशों को एक बार पढ़ करके आपको बता दूं। लिखा है, ग्रामीण क्षेत्र में आशा कार्यकर्ता, एनएम तथा पंचायत स्तरीय कर्मचारी जैसे कि सचिव और ग्राम रोजगार सहायक, पटवारी, कृषि विभाग का जो है अमला इत्यादि के द्वारा प्रत्येक पंचायत के जो है प्रत्येक घर में जाकर सर्वे कराया जाए। तो सर्वे कराया जा रहा है और स्क्रीनिंग वगैरह उत्तर प्रदेश में चल रही है। स्क्रीनिंग में बहुत सी बहनों की ड्यूटी लगाई गई है। दोपहर में एक वीडियो दिया था जिसमें पुलिसकर्मी जो है आवाज लगा रहे हैं उन एरिया में जो आपके हाई अलर्ट एरिया है, जहां पर संक्रमण वगैरह का खतरा ज्यादा है। तो ऐसे में वहां पर आवाज लगाई जा रही है कि लोग बाग सभी घर में ही रहें, बिल्कुल भी बाहर ना निकलें। तो ऐसे में आंगनबाड़ी का टीम बना करके लगाया गया है और इसमें लिखा है कि सेतु जो है अनुविभागीय मजिस्ट्रेट ने अपने स्तर से टीम गठित कर निर्देश जारी करें और टीम गठन करने में मुख्य जो है कार्यपालन अधिकारी, जनपद पंचायत और बीएमओ, सहायक प्रबंधन, ई गवर्नेंस सहयोगी, ये सभी लोग जो है उसमें साथ निभाएंगे। साथ ही आप देख सकते हो डेटा एंट्री की बातें कही जा रही हैं, जो यहाँ पर सर्वे रहेगा इन दिनों का, जो घर घर जाकर के लोगों की एंट्री चढ़वाना, कौन कैसा है, स्वस्थ है या नहीं है, तो उस तरह का जो सर्वे रहेगा उसकी भी डाटा एंट्री वगैरह भी करनी पड़ेगी और आगे आप लोगों को दिखाना होगा। तो यहाँ पर तीसरा पॉइंट आप देख लीजिए, लिखा है प्रत्येक दिन किए गए सर्वे के डाटा की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा ग्राम रोजगार के समन्वय के साथ ऑनलाइन फीडिंग कराई जाए। तो ऑनलाइन फीडिंग वगैरह के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा था। तो आगे आप देख सकते हो कुछ और भी पॉइंट है, उन पॉइंटों की तरफ जरा देख लीजिए और किस तरीके से क्या यहाँ पर है। तो यहाँ पर नगर पालिका क्षेत्र टीकमगढ़ में परियोजना अधिकारी शहरी विकास अभिकरण टीकमगढ़ पंचायतें और यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है। तो आगे यहाँ पर लिखा हुआ है अमला जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आशा कार्यकर्ता, स्कूल शिक्षा विभाग, ये सभी लोग इसमें लिखा है, जितने भी कर्मचारी ड्यूटी अनुविभागीय हैं अधिकारी द्वारा अपने स्तर से लगाई जा सकेगी। तो सभी की जो है ड्यूटी लगाई जा रही है, किसी की भी जिसकी ड्यूटी लगेगी उसको काम करना पड़ेगा। आगे आप लोगों के लिए ये कुछ इस तरीके से है और मेडिकल वगैरह के लिए यहाँ पर कुछ लिखा है, प्रथम स्टेज की मेडिकल स्क्रीनिंग का कार्य दिनांक नौ चार दो हज़ार बीस तक पूर्ण कराना है। तो टीकमगढ़ में स्क्रीनिंग वगैरह वहां मध्य प्रदेश में भी हो रही है और स्क्रीनिंग वगैरह आप लोगों को हम बता चुके हैं उत्तर प्रदेश में भी हो रही है। तो कहीं ना कहीं किसी भी राज्य का यदि हम लेटर पढ़ें तो उसको आप सब लोग गौर से देखा करें और समझा करें, क्योंकि सेम चीजें हर राज्यों में इन दिनों देखने को मिल रही है, क्योंकि समस्या एक जैसी है तो आदेश भी एक जैसे हर राज्यों में देखने में आते हैं, भले ही वो टाइम से ना आए, यानी कि दो चार दिन के बाद आप लोगों के वहां वही लेटर आ जाएगा। तो इसीलिए हम आप लोगों को सिर्फ एक लेटर दिखाते हैं, कभी मध्य प्रदेश का कभी उत्तर प्रदेश का, समझना आप लोगों को है। मैं खुद ही वीडियो में बता देता हूं, ये आपके वहां भी जो है लागू है। आगे आप लोगों को बताना चाहेंगे, इसमें और भी कुछ जानकारी है और इसे हम लेटर को छोड़ते हैं और आगे चलते हैं। यहाँ पर साहनी बहन है, शायद बहन का नाम कुछ और होगा, नंबर तो यही लिख करके हमने सेव कर रखा है, शायद जल्दी जल्दी में किया होगा। तो यहाँ पर उनकी कुछ समस्याएं हैं। अब वहाँ पर सैनिटरी जो पैड वगैरह हैं आप लोगों को बताना चाहेंगे, उसके लिए एक वीडियो आएगा। तो वहाँ पर वो फ्री में बांटने के लिए आदेश था, लेकिन यहाँ पर बहन कहती हैं कि उनके वहाँ की बाल विकास जो अधिकारी हैं, जो यानी कि सुपरवाइजर है, सॉरी, तो सुपरवाइजर पैसे मांग रही हैं, कहती हैं पचास रुपए इन सब चीज़ों के लिए लीजिए, पच्चीस छोटे वाले के लिए पच्चीस और बड़े वाले के लिए पचास। तो पैसे की मांग रखी जाए जो कि सरकार फ्री बंटवा रही है, और ऐसे में आंगनबाड़ी को इसमें वसूली का हिस्सा बनाया जा रहा है। जहां कहीं भी इस तरह का केस आए आंगनबाड़ी बहनों आपसे पैसों की वसूलियों को लेकर के, आप लोगों को चाहिए कि उनका वीडियो, उनकी जानकारी, यदि व्हाट्सएप में इस तरह का मैसेज डालते हैं कि पैसे वसूलो या पैसे लो इन चीज़ों को लेकर के, जो खिलाफ है चीज़ों के, तो इनके स्क्रीनशॉट ले लो और रख लो और काम भी कुछ ना करो। जब भी आपके ऊपर से दबाव बने, अधिकारी आए तो उनको दिखाओ, वही सबूत दिखाओ कि ये लोग हमको इस तरीके से कह रहे थे कि आप जो है गलत तरीके से पैसा लो या ये लो, जो भी आपकी समस्या है तो उन समस्याओं को आप दिखा सकते हैं, लेकिन फील्ड पर पैसे आपको सैनिटरी पैड के नहीं मांगने। उस खबर पर हम जल्दी आएंगे और वो खबर भी आपको अगले वीडियो में हम जरूर लेकर के आएंगे। ये एक आंगनबाड़ी बहन है, उन्होंने दुर्गावती हैं बहन आजमगढ़ से, उन्होंने ये हमें फोटो वगैरह अपनी भेजी है, लोगों के घर घर जाकर के पोषाहार वगैरह बहन बांट रही हैं। आगे आपको दिखाना चाहेंगे, आशा कार्यकर्ता ने बिना किट सर्वे से इनकार किया है, तो आशा बहनें भी परेशान है बेचारी, उन्होंने भी जो है मना कर दिया। और अभी आशा बहनों से जुड़ी हुई एक और खबर है, वो भी आप उसके लिए भी आवाज लगाएंगे। ये खास तौर पर आप देख सकते हो खरजाना क्षेत्र में लगातार सामने आ रहे हैं पॉजिटिव केस। तो जहां जहां पॉजिटिव केस ज्यादा निकल करके सामने आ रहे हैं ना, तो वहां के जो भी चाहे आंगनबाड़ी वर्कर हो चाहे आशा वर्कर, उनके लिए समस्या बहुत बड़ी है। तो ऐसे में हमने एक वीडियो भी बनाया है कि आप लोग मास्क अपना लगा लीजिए, क्योंकि आंगनबाड़ी के विभाग ने तो आंगनबाड़ी को मास्क नहीं दिए, लेकिन ड्यूटी जरूर लगवा दी गई है। तो ऐसे में तीन लेयर वाला मास्क बनाने का एक वीडियो चैनल पर आ चुका है आपकी सुरक्षा के लिए कि आप अपना बना लें और अपना खुद से लगा लें। सरकार विभाग को नहीं फिक्र है तो कम से कम हमें तो अपने शरीर की फिक्र है, तो हम लोग अपनी सुरक्षा स्वयं करें। तो यहाँ पर उसके लिए वीडियो आ चुका है, लेकिन फिलहाल बहनों को जो है ज़्यादा परेशानी इसीलिए जहां जहां केस ज़्यादा निकल के आ रहे हैं, और आंगनबाड़ी वर्कर को भी वहीं पर आप देख सकते हो उन्हीं जगह बराबर लगाया भी जा रहा है। ये देख लीजिए आंगनबाड़ी वर्कर बहन है। तो ऐसे में आप लोगों को पता होगा कि आंगनबाड़ी वर्कर इन दिनों कितना बड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन उसका नाम भी कहीं नहीं है, ना ही उनके लिए सुरक्षा के कोई इंतजाम है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है। और जहां जहां केस निकलते हैं वहां वहां जो है हॉट स्पॉट वाले जो एरिया हैं, जो हाई अलर्ट वाले एरिया है, वहां पर आंगनबाड़ी की ड्यूटी स्क्रीनिंग करने में लगाई गई। वहां का जो आसपास का क्षेत्र होगा, जो भी घर वाले होंगे लोग पचास हजार के एरिया में जहां कहीं एक भी केस होगा तो वहां पर ड्यूटी लगाई जा रही है आंगनबाड़ी वर्कर की। अब ऐसे में वो आंगनबाड़ी बेचारी जो जाएंगे, जिनके पास ना मास्क है ना कुछ है, तो बहुत दिक्कत हो रही है। और दूर दराज इलाकों में बहनें बेचारी जाती हैं, उसके बाद पैदल कहीं कहीं आती है, किसी के लिए तो इंतजाम कर देते हैं उनके विभाग के अधिकारी, और कहीं कहीं वो भी नहीं करते। अब आप देख सकते हो, जैसे एक बहन ने अभी कहा कि उनके वहां पर तो पैसे मांगे जा रहे हैं सैनिटरी पैड के लिए, जो कि सरकार लखनऊ में फ्री बंटवा रही है। और ऐसे में जहां जहां ये पैड जाएंगे वहां पर सुपरवाइजर कुछ ऐसी भी हैं जो इसके लिए भी पैसे मंगवा रही हैं गांव वालों से कि उनसे पैसा वसूलिए। अब बताइए, इन दिनों में जो पैसा वसूल रहे हैं इन लोगों का क्या होना चाहिए, इनकी तो नौकरी जानी चाहिए। तो इसीलिए कहता रहता हूं, जो भी सुपरवाइजर इस तरह का काम करें जो गलत है, समाज के खिलाफ है, तो उसका आप वीडियो बनाएं। यदि फोन करके कहती हैं तो उसका रिकॉर्ड रखें, या वीडियो के माध्यम से तो उसका रिकॉर्ड रखें, या मैसेज करती हैं आपके ग्रुप में इस तरीके से तो उसका भी आप जो है रिकॉर्ड रखें अपने पास सेव कर करके। उसके बाद जब जांच होगी तो आप लोग उसको दिखाइए कि आपके विभागीय अधिकारी आपके साथ क्या करें, किस तरह का दबाव बना रहे हैं। आगे देख सकते हो, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश के द्वारा ये डाला गया एक लेटर, चार तारीख को उन्होंने निकाला है, चार तारीख को दिनांक उन्होंने डाली ही नहीं है, और ये चार दो हज़ार बीस बस पड़ा हुआ है। अब ये माननीय प्रधानमंत्री जी और उत्तर प्रदेश सरकार लखनऊ, शायद ये जाएगा या अभी जाएगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर डेट तो उन्होंने डाल करके रखी नहीं है किस डेट का है, और ये बस सिर्फ लिख करके उन्होंने भेज दिया, या फिर इंतजार कर रहे होंगे जिस दिन वो भेजेंगे उसी दिन की जो डेट डाल देंगे। फिलहाल जो भी होगा, इसको मैंने पढ़ा पूरी तरीके से और बहुत अच्छी चीज़ें लिखी हैं, और वो भी आंगनबाड़ी बहनों के लिए जो इन दिनों आंगनबाड़ी की सुरक्षा की जो है एक तरह से मुद्दा उठता है। तो सुरक्षा के मुद्दे को लेकर उत्तर प्रदेश में जो है ये आपका महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ ने आवाज़ लगाई है। लेकिन इन दिनों अब आवाज़ लगाने की जरूरत नहीं है, ये आवाज़ जब लगनी चाहिए थी तब नहीं लगी, कहने का मतलब है पंद्रह बीस दिन पहले तब आवाज़ नहीं लगी, और अब पंद्रह बीस दिन हो चुके हैं। हॉट स्पॉट वाले जो एरिया हाई अलर्ट वाले, उनमें आंगनबाड़ी वर्कर लगी हैं, और जहां नहीं भी लगी है वहां भी बेचारी बहनें अपने आप ऐसे ही ड्यूटी करें बिना मास्क के। तो अब उनके लिए आप आवाज़ लगा भी रहे हैं तो अब वो कोई फायदे और काम का नहीं है, क्योंकि अब इन दिनों सरकार ये कुछ नहीं सुनने वाली। हाई अलर्ट लगा हुआ है, अब ऐसे में आंगनबाड़ी वर्कर पर दबाव भी और बहनें अपना खुद का मास्क अब बना ले, वही उनके लिए बेहतर है। तो मैं चाहता हूं बहनों आप अपना मास्क खुद बना लें, तीन लेयर का, जो आप लोगों की सुरक्षा कर सके। विभाग वाले देंगे भी तो वो एकदम बेकार देंगे, जो किसी काम का नहीं होगा, सिंगल लेयर या डबल लेयर वाला, तो उससे अच्छा है बढ़िया अपना खुद बना लें। और ये चंदा यादव दीदी हैं, उन्होंने जो है आप ये आपकी पहली बात बता दूं, गोरखपुर से आती हैं और उन्होंने एक वीडियो भेजा है पाँच मिनट का लगभग। वो अपनी आशा बहनों के लिए काफ़ी जो है निराश हैं, क्योंकि उनकी आशा बहनों के साथ बुरा बर्ताव देखने में आ रहा है। उनके संज्ञान में देहरादून उत्तराखंड में एक मामला आया और वहां पर बहन के साथ जो है बुरा बर्ताव हुआ। उसी चीज़ की आवाज़ वो अपने मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी को लगाना चाहती है और उसी का उन्होंने एक लेटर भी हमें लिख करके भेजा है। लेटर काफ़ी दिखाई नहीं दे रहा है, फोटो थोड़ी गलत एंगल से ली गई है इसी वजह से। तो यहाँ पर हम कहना चाहेंगे आपकी आशा बहन जो है और उनकी तरफ से ऑल इंडिया जो यूनियन की तरफ से, तो उन्होंने नंबर भी भेजा था। नंबर उनका कुछ इस तरीके से आप लोग नोट कर सकती हैं। यदि आशा बहनें हैं, आशा बहनों के लिए ये नंबर है, बाकी किसी के लिए नहीं है उनका। तो आप नंबर है nine seven nine four two four zero five two two, तो ये नंबर आप देख सकते हो। तो ये नंबर उनके लिए है, आशा बहनें जो हैं। तो आप अपनी जो है गोरखपुर वाली बहन से जो है मदद मांग सकती हैं, यदि आपके साथ कुछ भी गलत होता तो आपकी आवाज़ वो आगे उठाएंगी। और आगे आपको दिखाना चाहेंगे, ये हमारे पास एक मैसेज लगा हुआ है और मैसेज जैसा देख सकते हो कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता पूनम मिश्रा, रामपुर बांगर खड्डा ब्लॉक कुशीनगर, वहां से बहन बोल रही है। उनका कहना कि पूरे ग्रामवासियों को अपने तरफ से मास्क और साबुन वगैरह उन्होंने वितरण किए। तो बहुत अच्छी बात है, उन्होंने अपने पास से जो है ये मास्क वगैरह बांटे हैं। पूनम मिश्रा बहन है जो कि ब्लॉक कुशीनगर से हैं, ब्लॉक उनका शायद जो रामपुर बांगर खड्डा ब्लॉक उनका जो है होगा, ये कुशीनगर उनका जनपद है, सॉरी। तो ये चीजें हैं, उन्होंने कुछ गलत तरीके से लिख दिया। अब आगे आप लोगों को ले चलते हैं अन्य तरह की जो सूचना हमारे पास एक आई है, ये सूचना बहुत ही जरूरी है और यदि जो बहनें वीडियो देख रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। ये थाना आपका कैंट और आपका वजीरगंज, कैसरबाग, कैसरबाग वगैरह ये सब पड़े हुए हैं और ये लखनऊ वगैरह के आसपास के जो क्षेत्र हैं जहां पर जो है मुस्लिम एरिया ज़्यादा है, जहां पर मस्जिदें ज़्यादा हैं, उन वहां पर के लिए कोई सूचना है। आइए उस सूचना पर हम थोड़ा गौर करते हैं। लिखा है उक्त आठ जो हॉट स्पॉट क्षेत्रों के अतिरिक्त चार अन्य छोटे हॉट स्पॉट क्षेत्रों में भी सीलिंग की वगैरह की कार्रवाई की गई है। तो आइए कार्रवाई के मद्देनजर हम लोग देखते हैं क्या आदेश है। लिखा है समस्त लखनऊ वासियों से अपील है कि किसी भी अफवाहों पर ध्यान ना दें एवं अपने घरों में ही रहें और उक्त हॉट स्पॉट क्षेत्रों में आवश्यक वस्तुएं यथा दवाई, दूध, राशन, फल, साग सब्जी की जो आपूर्ति है सरकारी एजेंसियों के माध्यम से होम डिलीवरी द्वारा सुनिश्चित की जाएगी। खुला नहीं होगा, होम डिलीवरी आपकी होगी। ऐसा नहीं है कि आप लोग सब कुछ बंद है तो आप लोग घर में बेचारे भूखे बैठे रहेंगे, तो होम डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी, आपके घर चलकर के वो देकर देने आएंगे। आगे लिखा है जनपद के अन्य समस्त क्षेत्रों में लॉकडाउन रहेगा तथा बारह हॉट स्पॉट सील क्षेत्रों के अलावा लॉकडाउन क्षेत्रों में आवश्यक वस्तुओं की दुकानें यथा दवाइयां, दूध, राशन, फल, साग सब्जी खुली रहेंगी। तो जहां पर लॉकडाउन नहीं है, यानी कि मतलब लॉकडाउन तो हर जगह है, एक हॉट स्पॉट वाले जो एरिया चुने गए जहां पर ज्यादा संक्रमित व्यक्ति हैं, संभावना ज्यादा है संक्रमण फैलने की, तो ऐसे बिल्कुल तरीके से जो सील कर दिए वहां पर बड़ा लॉकडाउन बोल सकते हैं। तो वहां के जो एरिया है वहां पर कुछ भी आप लोगों के लिए दुकान वगैरह कुछ भी नहीं खुलेगा, कुछ भी का मतलब कुछ भी। ऐसे में आप लोगों को होम डिलीवरी की सुविधा मिलेगी, आपके घर आकर के आपकी सुविधा, आपकी जो दिक्कत होगी वो सॉल्व की जाएगी। जो राशन नहीं होगा तो राशन दिया जाएगा, जो भी आपको मंगवाना होगा। तो ऐसे में भी आप लोगों को खास तौर पर ध्यान रखना है, प्रशासन को परेशान नहीं करना है। आज दिन ऐसे भी वीडियो आते हैं, घर में राशन भरा पड़ा है फिर भी फोन करते हैं राशन नहीं है, तो ऐसा काम ना करें। राशन है तो उसको यूज करें, जब आवश्यकता आपके घर में पड़े तभी राशन यूज करें। और ये कुछ आठ आप देख सकते हो क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों के बारे में मैं बता दूं, जो लखनऊ से भाई बहन है वो भी देख सकते हैं। और ये सिर्फ लखनऊ में ही नहीं, और भी जगह आपके जनपदों में इसी तरीके से जो है एडवाइजरी जारी है। वहां पर बताया गया है कि जो हॉट स्पॉट वाले क्षेत्र हैं वहां पर कड़ा लॉकडाउन है, पूरा नियमों का पालन करना होगा, वरना फिर जेल की हवा आप खाएंगे और मारे ऊपर से अलग से जाएंगे। लिखा है थाना कैंट में जो है मस्जिद जो है अली जान के आसपास का क्षेत्र, थाना वजीरगंज में मोहम्मद मस्जिद के आसपास का क्षेत्र था, और थाना कैसरबाग में फूलबाग मस्जिद के आसपास का क्षेत्र, थाना कैसरबाग में नजर वगैरह बाग लिखा हुआ मस्जिद के आसपास, और थाना आपका शहादतगंज वगैरह में मोहम्मदिया मस्जिद जो है वहां के आसपास का क्षेत्र और थाना आपका ताल कटोरा, वहां पर पीर बक्का मस्जिद है उसके आसपास का क्षेत्र और थाना आपका हसनगंज त्रिवेणी नगर में खजूर वाली जो मस्जिद है वहां के आसपास का क्षेत्र और थाना आपका गुडम्बा वगैरह लिखा हुआ रजौली मस्जिद के आसपास का क्षेत्र। ये आपके लखनऊ के कुछ क्षेत्र हैं, कुछ एरिया है मस्जिद के आसपास के, तो वहां पर खास तौर पर बड़े तरीके से लॉकडाउन है। अब वहां का क्षेत्र पूरा स्क्रीनिंग होगा, घर घर जाकर के टीम लोगों के जो है स्क्रीनिंग करेगी। यदि संक्रमित व्यक्ति होंगे, कुछ भी गलत होगा तो उन लोगों को जो है क्वारंटीन किया जाएगा, उनको जो ताकि और लोगों तक संक्रमण ना फैले। ये आपकी सुरक्षा के लिए, आपकी सुविधा के लिए, आपकी जान बचाने के लिए पूरा पूरा आप सब भाई बहन सहयोग करें, बहुत अच्छा रहेगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जल्दी आपको मिलेंगे अगले वीडियो में अगली बड़ी खबरों के साथ में।